जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री Imran Khan जब तक सत्ता में रहे, रोज़ के रोज़ नई नई कोई ना कोई खबर उनको लेकर आती रही, चाहे वो सरकारी तोहफों को बेचने वाली बात हो या फिर उनकी पत्नी के रहस्यमय तरीके से टोने टुटके में लिप्त होने की बात हो या फिर उनके मंत्रियों के मनी लॉन्ड्रिंग की बात हो, कोई ना कोई बात उनको लेकर दिलचस्प तरीके से मीडिया में उड़ती ही रही। लेकिन अब आलम यह है कि जब वो जा चुके हैं, अच्छा जाते जाते भी भाई साहब आने वाली सरकार के लिए तोहफा ही छोड़ के गए थे। पेट्रोल के रेटों को उन्होंने एकदम से इतना कम कर दिया था कि उनकी तो वाहवाही हो गई, लेकिन आने वाली सरकार ने अपना सर के बाल नीचे नोच लिए थे। खैर जो भी हुआ, लेकिन सत्ता से जाने के बाद भी उनके चर्चे होना बंद नहीं हो रहे हैं। अभी बीच में खबर आई थी उनको जान से मारने की कोशिश की जा रही है, वहीं ये खबर भी आई थी कि उनको ताले में बंद किया जाने वाला है, और अब ये खबर निकल कर आ रही है कि उनके कुछ पुराने चाहने वालों ने उनके ऊपर इल्ज़ाम लगाया है कि भाई ये बहुत बड़े Drug Addict हैं और ये बिना नशेखोरी के रह ही नहीं सकते। इसमें उनकी पुरानी बीवी भी शामिल हैं और पुराने कुछ साथ के लोग भी शामिल हैं। पाकिस्तान के सबसे बड़े प्रांत पंजाब के होम मिनिस्टर Atta Tarar ने पूर्व प्रधानमंत्री Imran Khan पर बेहद गंभीर आरोप लगाए हैं। तराड़ ने कहा है कि Imran Khan शुरू से ही Drug Addict रहे हैं और सरकार जानती है कि उनके आलीशान घर बनीगाला तक ड्रग्स कौन पहुंचाता है। चरस और कोकीन के बिना तो इमरान दो घंटे नहीं रह सकते। और ये पहली बार नहीं है जब इमरान पर Drug Addict होने का आरोप लगा हो। सन 2020 में इमरान के करीबी दोस्त और पाकिस्तान के पूर्व तेज गेंदबाज सरफराज नवाज ने खुलेआम टीवी पर आकर यही आरोप लगाया था। बाद में इमरान की दूसरी तलाकशुदा पत्नी रेहम ने भी खान को नशे का आदी बताया था। लाहौर में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान अता ने कहा कि ड्रग्स लेने के आरोप में हम इमरान को किसी भी वक्त गिरफ्तार कर सकते हैं, लेकिन ये करना हम ना चाहते नहीं हैं। वो जेल में बिना नशा किए कैसे रह पाएंगे? हमें पता है कि सैकड़ों एकड़ में फैले उनके आलीशान घर बनीगाला तक ड्रग्स आखिर कौन पहुंचाता है। हम उनकी लत के बारे में बात क्यों नहीं करते? चरस तो वो तब से इस्तेमाल कर रहे हैं जब वो क्रिकेटर थे। इमरान जेल इसलिए नहीं जाना चाहते क्योंकि वो जानते हैं कि हम उन्हें जेल में कोकीन नहीं देंगे। फिलहाल तो हम उनके अरबों रुपयों के करप्शन की ही जांच कर रहे हैं। अता के ही साथ साथ इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में लॉ मिनिस्टर मलिक मोहम्मद अहमद खान भी मौजूद थे। मलिक ने कहा कि इमरान की पत्नी बुशरा बीबी और उनकी पत्नी फरार हो चुकी दोस्त फराह खान ने अरबों रुपए का करप्शन किया। साठ करोड़ रुपए की जमीन आठ करोड़ रुपए में खरीद ली, वो भी उस इलाके में जहां जमीन खरीदी ही नहीं जा सकती। इसकी जांच भी चल रही है। मलिक ने कहा कि अगर बुशरा घरेलू महिला थी तो अब उनका सियासी ऑडियो इतना वायरल क्यों हो रहा है? उसमें वो हमारे जैसे तमाम नेताओं को गद्दार करार दे रही हैं। जब इमरान का करप्शन सामने आने लगा, सरकार गिरने वाली थी, तब उन्होंने विदेशी साजिशों का नाटक रचना शुरू कर दिया। अगर हम बात करें नशाखोरी के दो बड़े बड़े गवाहों की, तो सरफराज नवाज ये एक बहुत पाकिस्तान के पूर्व तेज गेंदबाज रहे हैं और इमरान के करीबी दोस्त भी रह चुके हैं। कई लोग उन्हें रिवर्स स्विंग का जनक भी मानते हैं। 2020 में सरफराज ने टीवी इंटरव्यू में कहा था कि उन्नीस सौ सत्तासी में इमरान अच्छी बॉलिंग नहीं कर पा रहे थे। एक दिन इमरान, सलीम मलिक, मोहसिन खान और अब्दुल कादिर मेरे घर आए। इमरान ने वहाँ कोकीन ली, वो बहुत पहले से ड्रग्स लेता आया है, इसमें कोई भी नई बात नहीं है।
वहीं बात करें रेहम खान की, तो Imran Khan की दूसरी पत्नी थी। बीबीसी में ये एंकर रह चुकी हैं। इमरान से शादी एक साल भी नहीं चल पाई थी। रेहम ने अपनी किताब में इमरान को साफ तौर पर Drug Addict और समलैंगिक बताया था। खास बात यह रही कि रेहम का तो इमरान कुछ नहीं बिगाड़ सके, लेकिन टीवी शो में रेहम की किताब का जिक्र करने वाले पत्रकारों को इसकी भारी कीमत चुकानी पड़ी थी। जाहिर सी बात है, आप जिस देश में रहते हैं उस देश के प्रधानमंत्री से तो पंगा नहीं लेंगे ना। मतलब ये तो वही बात हो गई कि भाई पानी में रहकर मगरमच्छ से बैर कौन लेगा। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।